नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ भिंडी की पांच उन्नत किस्में। जो पांच उन्नत किस्में हैं बहुत ही अच्छा उत्पादन देती हैं और बहुत ही ज़्यादा इनकी डिमांड है। तो इन पांचों किस्मों के बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में बने बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। किसान भाइयों चलिए शुरू करते हैं। किसान भाई जो हमारी सबसे पहली किस्म है वो है राधिका भिंडी। किसान भाइयों राधिका भिंडी के बारे में कई सारे किसान भाई ऑलरेडी जानते हैं और इसका बहुत ही ज़्यादा मांग है। तो इसमें क्या किस अच्छी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। किसान भाई सबसे पहली बात यह है कि यह एक हाइब्रिड किस्म है, यानी एक संकर किस्म है और इसके जो हर पौधा होता है, यानी हर पौधे से दो से चार कल्ले निकलते हैं, यानी दो से चार कल्ले निकलते हैं, उसमें शाखाएं निकलती हैं, जिससे कि पौधा ज़्यादा उत्पादन दे देता है। किसान भाइयों इसका जो फल होता है वो डार्क ग्रीन होता है, यानी इसका जो फल होता है किसान भाइयों वो गहरा हरा होता है और इसके जो फल होते हैं वो काफ़ी मुलायम होते हैं। यानी अगर ये आपकी जो भिंडी है, अगर आप राधिका भिंडी लगाते हैं तो अगर आपकी भिंडी ज़्यादा दिन की हो गई है फिर भी औरों प्रजातियों के मुकाबले ये भिंडी मुलायम रहेगी, जो कि मंडी में आसानी से बिक जाती है। किसान भाइयों अगर हम बात करें कि जब हम राधिका भिंडी लगाएंगे तो इसका उत्पादन कब भर में शुरू हो जाएगा, तो किसान भाइयों इसका जो उत्पादन है वो 45 से 50 दिन में पहली तुड़ाई आ जाती है, जिस जिससे कि आपकी कमाई शुरू हो जाती है। लेकिन इसका जो उत्पादन होता है 45 दिन पे पहला तुड़ाई दे देती है और उसके बाद इसका उत्पादन बढ़ता रहता है। यानी जब आप दूसरी, तीसरी, चौथी तुड़ाई करेंगे तो भिंडी जो है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में निकलती जाएगी। किसान भाइयों और इसकी जो बात है कि इसका जो पौधा होता है वो मीडियम साइज का होता है और इसका जो फल होता है वो भी मीडियम साइज का होता है। अगर हम बात करें इसके फल की लंबाई की, किसान भाई इसकी जो फल की लंबाई होती है वह 12 से 14 सेंटीमीटर की होती है और जो फल का व्यास होता है, जो फल की मोटाई होती है वो 1.5 से लेकर के 1.8 सेंटीमीटर तक की होती है। किसान भाइयों अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि हम इसकी बुआई कब कब कर सकते हैं। किसान भाइयों आप इसकी जो बुआई है वो हर मौसम में कर सकते हैं, यानी जब भिंडी आप लगाने का जब भी मन हो, जब भी भिंडी की बुआई की जाती है, आप हर मौसम में राधिका भिंडी की बुआई कर सकते हैं। किसान भाइयों इसमें एक ख़ास बात और है, जब इसके फल की हम तोड़ाई करते हैं तो अमूमन भिंडी की चीज़ों में क्या होता है कि हमें जल्दी बेचना पड़ता है, वरना भिंडी ख़राब हो जाती है। लेकिन अगर आप राधिका भिंडी लगाते हैं तो आप तोड़ के लंबे समय तक रख सकते हैं, फल जो है वो ख़राब नहीं होते। इससे फ़ायदा होता है कि आप इसको ले जा कर के बड़ी मंडियों में बेच सकते हैं, दूर ले जा सकते हैं अच्छा रेट लेने के लिए। ज़रूरी नहीं है कि अभी तोड़ा है तभी बेचे वरना ख़राब हो जाएगी, ऐसी चीज़ें इसमें नहीं होती हैं। किसान भाई और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इसमें पीला मोज़ेक और कर्ल वायरस जो होता है उसके प्रति ये मध्यम सहनशील होती है। यानी अगर आप राधिका भिंडी लगाते हैं तो आपको पीला मोज़ेक और कर्ल वायरस की जो समस्या है ये भी आपको देखने को कम मिलेगी। किसान भाइयों इस किस्म के बारे में उम्मीद करता हूँ आपको सारी जानकारी मिल गई होगी।
अब बात करते हैं दूसरी किस्म की। हमारी जो दूसरी किस्म है वो नामधारी कंपनी की है, एन एस छियासी यानी एन एस आठ सौ बासठ। किसान भाई यह एक, यह भी एक हाइब्रिड किस्म है। इसके जो पौधे की ऊंचाई होती है किसान भाई वो मध्यम होती है, यानी जो पौधा होता है वो मध्यम ऊंचाई का होता है। इसमें चार शाखाएं निकलती हैं, तीन से चार, यानी अभी जो हमने आपको radhika bhindi बताई उसमें दो से चार शाखाएं निकलती हैं, इसमें तीन से चार शाखाएं निकलती हैं, यानी कल्ले निकलने के मामले में यह किस्म ज़्यादा है। किसान भाई इसके जो फल होते हैं वो गहरे हरे रंग के होते हैं, यानी डार्क ग्रीन ही होते हैं। और इसका भी जो फल होता है वो काफ़ी ज़्यादा मुलायम होता है। क्योंकि मैंने आज की वीडियो में आपसे कहा था कि आज की मैं पांच उन्नत किस्में बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, कई किसान भाई इसका उपयोग करते हैं। तो आपको सारी जो उन्नत किस्में होंगी वो काफ़ी ज़्यादा उन्नत होंगी। किसान भाई ये जो किस्म है यह मुलायम होती है। इसकी जो पहली कटाई है वो पचास, पैंतालीस से पचास दिन में शुरू हो जाती है। अमूमन ये मान चलिए आप अड़तालीस से पचास दिन में इसकी पहली जो कटाई यानी पहली तुड़ाई जो है फल की वो शुरू हो जाती है। किसान में इसकी एक खास बात है कि इसमें बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है, यानी नामधारी कंपनी जो एन एस आठ सौ बासठ है यह रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन देने के मामले में जानी जाती है। किसान भाई अब हम अपनी तीसरी किस्म की बात करेंगे। जो हमारी तीसरी किस्म है वो है सिंघम। किसान भाइयों ये जो है ये अजय देवगन वाला सिंघम नहीं है, ये सिंघम भिंडी है। इसका जो पौधा होता है वो अजय देवगन के जैसा जोरदार और पौधा होता है, लंबा और जोरदार होता है। और ये वाई यू एम यू का उच्च प्रतिरोध करती है, यानी जो वाई यू एम यू रोग होता है उसके प्रति ये काफ़ी अच्छा प्रतिरोध करती है। और इसका जो उत्पादन किसान भाई वो पचास दिन में शुरू हो जाता है और लंबे समय तक ये आपको सिंघम भिंडी अच्छा उत्पादन देती है। यानी अगर इसको आप लगा लिए तो आपका आता माजी सटकली होना तय है। किसान भाइयों अब हम बात करते हैं अपनी तीसरी किस्म की। जो हमारी तीसरी किस्म है किसान भाइयों वो है कावेरी भिंडी। किसान भाइयों कावेरी भिंडी कई किसान भाइयों की पहली पसंद है, इसका बहुत अच्छा उत्पादन मिलता है और कई किसान भाई इसको लगाते हैं। तो अब हम इसके बारे में जानते हैं। किसान भाई जो है इसका जो है सिंघम कावेरी भिंडी, सिंघम भिंडी के बाद हम बात करते हैं कावेरी भिंडी की। इसकी जो फल की लंबाई होती है वो दस से लेकर बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक की होती है और इसका जो उत्पादन है वो चालीस से पैंतालीस दिन में ही शुरू हो जाता है। इसका जो पौधा होता है काफ़ी लंबा होता है। और जल्दी उत्पादन की बात करें तो जल्दी उत्पादन के मामले में ये सबसे पहली किस्म है जो कि जल्दी उत्पादन देती है, यानी मात्र चालीस से पैंतालीस दिन में ही कावेरी भिंडी का उत्पादन शुरू हो जाता है। और अगर हम बात करें इसके फल की गुणवत्ता की, तो इसकी जो फल की गुणवत्ता होती है काफ़ी ही अच्छी होती है, काफ़ी मुलायम होती है, साथ ही काफ़ी आकर्षक होती है। किसान भाई अब हम बात करते हैं अपनी पांचवी और आखिरी किस्म की, last last but not the least. किसान भाई जो हमारी पांचवी और आखिरी किस्म है वो है इंद्राम अंठानवे इक्कीस। किसान भाई जो इंदिरा अंठानवे किस्म है ये, ये खुला परागण वाली किस्म यानी इसको आप खुले में लगा सकते हैं, अच्छा उत्पादन देती है। इसको आप गार्डनिंग में भी लगा सकते हैं, खेत में भी हर जगह लगा सकते हैं।
अगर हम बात करें इसके फल की लंबाई की, तो इसके जो फल की लंबाई होती है वो 12 से लेकर 15 सेंटीमीटर तक की होती है। पतले फल होते हैं, हरे और मुलायम फल होते हैं। पीला मोजे के प्रति किसान भाइयों काफ़ी सहनशील होती है और इसका जो फल होता है वो गहरे हरे रंग का होता है और लंबा और साथ ही मुलायम होता है। किसान भाइयों, ये पांचों किस्में तो हमने आपको बता दी, लेकिन हमें इसकी बुआई कैसे करना है और क्या ध्यान रखना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि वीडियो को लास्ट में ये बताना ज़रूरी है। किसान भाइयों, बुआई जब भी आप भिंडी की बुआई करें, आप एक से दो सेंटीमीटर की गहराई पे करें और बीज की जो, यानी जो बीज का पैकेट है उस पर जो भी तिथि लिखी हुई है, अंतिम तिथि, समाप्ति तिथि, उससे पहले ही बुआई करें किसान भाइयों। इससे जो है आपकी फसल को कोई नुकसान नहीं होगा और आपकी फसल काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने आपको बताई पांच किस्में। पहली हमने आपको बताई radhika bhindi, दूसरी बताई नामधारी कंपनी की एन एस आठ सौ बासठ, तीसरी बताई सिंघम भिंडी यानी आता माजी शटकली भिंडी, चौथी हमने आपको बताई कावेरी भिंडी और पांचवी बताई इंद्रम अंठानवे इक्कीस। ये जो सिंघम भिंडी हमने आपको बताई, इसका नाम केवल सिंघम भिंडी है। ये जो आता माजी शटकली और अजय देवगन जैसी बातें की, ये मैंने केवल मजाक के लिए की हैं। इसका नाम जो है सिंघम भिंडी ही है। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, साथ ही अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में बने बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके।